धर्म और इतिहास के नजरिए से काफी प्राचीन और महत्वपूर्ण नगर के रूप में मशहूर बक्सर की पारंपरिक पहचान वैसे तो विश्वामित्र की तपोभूमि और राम की शिक्षा और कर्मभूमि के रूप में ही ज्यादा है, लेकिन बक्सर शिव आस्था का भी महत्वपूर्ण केंद्र रहा है। इस छोटे से शहर में शिव के कई मंदिर स्थापित हैं, लेकिन इन सब में रामेश्वरनाथ मंदिर का महत्व और ख्याति सबसे ज्यादा है, क्योंकि इस मंदिर का संबंध भगवान राम से भी जुड़ा है। उत्तर वाहिनी गंगा के तट पर स्थित बक्सर में गंगा के तट पर ही बना है रामेश्वरनाथ मंदिर। इसीलिए यहाँ का गंगा घाट रामेश्वर घाट के रूप में भी मशहूर है। बक्सर के सबसे मशहूर रामरेखा घाट से सटा होने के कारण इसे रामरेखा घाट में भी शामिल माना जाता है। पौराणिक और धार्मिक मान्यताओं के मुताबिक यहाँ शिवलिंग की स्थापना स्वयं राम ने की थी, इसीलिए यह रामेश्वरनाथ मंदिर के रूप में भी विख्यात है। रामेश्वरनाथ मंदिर में स्थापित शिवलिंग को लेकर दो पौराणिक और धार्मिक मान्यताएं हैं। पहली मान्यता के मुताबिक विश्वामित्र अपने यज्ञ की रक्षा के लिए जब राम लक्ष्मण को लेकर यहाँ आए थे तो राक्षसों के वध से पहले राम ने बालू का शिवलिंग बनाकर शिव की पूजा की थी। शिवलिंग बालू का होने के चलते जलधार पड़ते ही गंगा में बहने लगा था। तब राम ने अपने हाथों से उसे दबा दिया था। मान्यता है कि राम की उंगलियों के निशान आज भी मंदिर में स्थापित शिवलिंग पर मौजूद है।
भगवान जब त्रेता युग में महर्षि विश्वामित्र के द्वारा जब बक्सर में आए, उस समय ताड़िका को मार करके भगवान प्रातःकाल स्नान करके भगवान अपने हाथों से बालुका से निर्माण करके भगवान शिव का ये रामेश्वर नाथ शिवलिंग को बना करके पूजन किया और स्थापित किया। उस दिन से यह रामेश्वर नाथ के नाम से प्रसिद्ध हुआ।
इस कथा से इतर एक और मान्यता यहाँ के शिवलिंग के संबंध में प्रचलित है, जो राम के बक्सर दोबारा आगमन की भी कहानी कहती है। इस कथा के अनुसार रावण वध के पश्चात जब राम पर ब्रह्महत्या का दोष लगा तो उससे मुक्ति के लिए वो सिद्धाश्रम यानी बक्सर आए और शिवलिंग बनाकर शिव की पूजा अर्चना की। बहरहाल इन दोनों मान्यताओं का संबंध राम से है और इसीलिए ये मंदिर रामेश्वरनाथ मंदिर के रूप में मशहूर है। ऐतिहासिक अवधारणा के मुताबिक मंदिर का वर्तमान स्वरूप तकरीबन 350 वर्ष पहले का है। अभी कुछ साल पहले ही इसका जीर्णोद्धार भी किया गया। मंदिर में बहुत भारी एक घंटा भी लगा हुआ है। रामेश्वरनाथ मंदिर में यूं तो स्थानीय और पास पड़ोस के शिव भक्तों का हमेशा तांता लगा रहता है, लेकिन धार्मिक पर्व त्योहारों पर यह भारी भीड़ जुटती है। खासकर Mahashivratri और सावन के महीने में यहाँ श्रद्धालुओं का आने वाला रेला कभी टूटता नहीं है। दूर दूर से लोग आते हैं अपने आराध्य शिव के इस महत्वपूर्ण और शिव आस्था के केंद्र रामेश्वरनाथ मंदिर में, ताकि वे उनके दर्शन कर सकें, उनकी पूजा अर्चना कर सकें और अपने इहलोक के साथ परलोक भी सुधार सकें।